नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं अदीब सिद्दीकी, आपका होस्ट, आपका दोस्त। आज हमारा कोई प्रोग्राम खास मेहमान नहीं है। आज हम बात करेंगे बुनकरों के मसले की। tanda एक ऐसा शहर जो bunkar nagri के नाम से जाना जाता है। ये power loom जो आप देख रहे हैं, यहाँ पर मेजर आबादी इसी से अपनी रोज़ी रोटी चलाती है, लेकिन आज वो तबका परेशान है। आज वो तबका क्यों परेशान है, क्या क्या मुश्किलें आ रही हैं उसको, हमारे साथ बहुत सारे bunkar हैं यहाँ पर जो हम बात करेंगे उनसे। पहले मैं इनके लिए चार लाइनें बोलना चाहूँगा। थोड़ा संभालो मुझे, इस शहर को नाम दिलाया है मैंने, थोड़ा संभालो मुझे, बहुत काम आया हूँ मैं। इस शहर को यूं ही नहीं कहते bunkar nagri, इसी काम में अपनी जवानी और आंखें जलाया है मैंने। तो हमारे साथ बहुत से bunkar यहाँ पर मौजूद हैं। सर, अपना नाम बताइए,
मरगूब अहमद, पूर्व सभासद।
कितने सालों से आप इस व्यवसाय में हैं,
हम 40 साल से हैं सर।
क्या क्या मेजर प्रॉब्लम आ रही है, किस उसको आप अहम मुद्दा मानते हैं कि ये चीज़ें अगर ख़त्म हो जाएगा तो bunkar की लाइफ आसान हो जाएगी?
अरे पहले light का भी मामला बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ है जो है, पहले फ्लैट रेट पर आप बढ़ गया है, सब कर्जदार होते जा रहे हैं जो है।
मैं भी इसी क्षेत्र में पला बड़ा हूँ, मैंने भी ये व्यवसाय देखा है बहुत बचपन से, लेकिन पहले ऐसी दिक्कतें नहीं सुनने में आती थी जितनी दिक्कतें अब सुनने में आ रही है। तो कब से ये प्रॉब्लम जनरेट हुई?
लगभग 4 साल से ये प्रॉब्लम है हमारे।
मतलब 2016 से ये दिक्कतें आ रही हैं।
हाँ, दिक्कतें आ रही है, माल ताल सारे कारखाने खड़े होते जा रहे हैं, हर चीज़ होते जा रहा है, सारे बुनकर परेशान हैं, भूखों मर रहे हैं जो है, इसी पे कारण।
आपका क्या नाम है?
अजहर शम्स।
आप भी इसी व्यवसाय में हैं?
जी, इसी हिसाब से मैं हूँ।
आपका क्या नाम है?
मिराज अहमद।
आप भी इसी व्यवसाय में हैं?
जी।
तो
तो इसमें मैं भी कुछ थोड़ा बोलना चाहता हूँ।
जी जी
इसे गवर्नमेंट का एक कार्यक्रम चला था 2015 में, इसमें लगभग 193 देश शामिल थे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सतत विकास। तो उसमें सरकार का ये कहना था, गोल पर बोल भी उस पर लोग कहते हैं कि अपने गोल पर बोलो। तो सरकार का एक कार्यक्रम उसमें 7वां नंबर पे था कि सस्ती ऊर्जा प्रोवाइड कराना लोगों को। सरकार जब कार्यक्रम में लोगों को सस्ती ऊर्जा प्रोवाइड कराना, और यहाँ bunkar nagri जो है वो महंगी bijli हो गई है, पहले सब्सिडी हमको फ्लैट रेट पे मिलती थी। और दूसरी बात, सरकार ने कहा था ज़ीरो लेवल की पॉवर्टी लाना, गरीबी लाना। तो क्या सरकार अपने इस बात पर खरी उतर रही है कि एक तरफ सरकार कह रही है कि हम ज़ीरो लेवल की पॉवर्टी लाएंगे, और दूसरी तरफ जब bijli का दाम महंगा कर दिया, गरीब बुनकर परेशान है, bijli वो जब खुद नहीं कमा खा पा रहा है तो bijli कैसे देगा, और आप कह रहे हैं हम सस्ती bijli प्रोवाइड कराएंगे, वो प्रोवाइड करा नहीं पाए। उल्टा क्या हुआ, जहाँ आपने कहा था ज़ीरो लेवल पॉवर्टी लाएंगे, गरीबी रेखा से नीचे जो जीवन यापन करते हैं उनको और ऊंचा उनका जीवन स्तर उठाएंगे, और हम और पॉवर्टी लेवल के नीचे जा रहे हैं, जो लो पॉवर्टी लेवल थी उसके भी हम नीचे बुनकर उससे भी नीचे गिरता हुआ चला जा रहा है। तो क्या सरकार अपने इस बात पर या सर इंटरनेशनल लेवल पे जो भी कार्यक्रम चला है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल पर बोल, हमारा जो सरकार का गोल था ज़ीरो लेवल की पॉवर्टी लाना, सरकार तो ला नहीं रही है, बल्कि और हम पॉवर्टी लेवल में जा रहे हैं। तो हम सरकार से यही मांग करेंगे, हमारी जो जैसे किसी के पास 6 loom है, तो किसी की bijli 4100 रुपया महीने की आई, किसी की 25,000 रुपया आई है, किसी की 1 लाख रुपया आई। भाई तो bijli कैसे आ रही है?
क्या क्वालिफिकेशन है आपकी? बहुत अच्छा बोलते हैं आप।
नहीं, हमारा क्वालिफिकेशन है, पीजी हूँ मैं सोशल वर्क से।
तो आप अच्छा खासे पढ़े लिखे आदमी है, जॉब छोड़ के आपने इस व्यवसाय को क्यों चुना है?
नहीं, जॉब भी हम करते हैं अपना, ये तो हमारा ट्रेडिशनल है, परंपरा हमारा, ये bussiness हमें करते ही हैं।
अच्छा,
लेकिन पिछले कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा समस्याएं आ गई हैं। देखिए, सरकार ने स्वास्थ्य के लिए भी कहा था, तो क्या बुनकर के लिए कोई स्वास्थ्य की स्कीम है? बुनकरों के लिए कोई नहीं है। जैसे किसान निधि मिलता है किसानों को, तो बुनकर निधि बुनकरों को भी मिलना चाहिए ना।
मैं भी आ रहा था तो मैंने एक पर्चा देखा वहाँ पे लगा हुआ जो अनिश्चितकालीन धरने का है, वो 1 तारीख से। वो क्या मसला है ज़रा समझाएं।
देखिए, उसमें उन लोगों ने कहा अगर हमारी मांगें पूरी नहीं हुई, bijli का दाम जो सरकार ने कहा था सस्ती bijli प्रोवाइड कराएंगे, वो तो हुई नहीं।
आश्वासन दे रखा था,
अगर ये बात सरकार हमारी नहीं मानती है, हम धरना देंगे, और अपना धरना क्या, हम अपना loom बंद कर देंगे, फिर अपनी bijli भी कहेंगे हमको नहीं चाहिए भैया, हमारा यही कारोबार। देखो, tanda का जो बुनकर है वो तो खैर इससे जुड़ा ही है, गैर मुस्लिम भी हैं, गैर बिरादरी भी हैं, वो भी इससे जुड़े हैं, कहीं ना कहीं रंगाई से जुड़े हुए हैं, कैलेंडर कर रहे हैं, कहीं ना कहीं धागा बेच रहे हैं। मतलब tanda का जो लोग है इस बुनकर के काम से जुड़ा हुआ है, बुनाई ताना बाना से जुड़ा हुआ है। तो tanda की हालात बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो रही है। और अगर मान लो 15 दिन हमने अपना loom हड़ताल कर दिया, जो ठीक जो सेठ हैं, सरमायादार हैं, वो तो ठीक है, लेकिन गरीब जो रोज़ मजदूरी करता है, हफ्ते का, यहाँ तो हफ्ते में मिलता है मेहनताना, उनको वेज दो मिलता है वेतन, तो हफ्ते में आदमी 1000-1200 का धंधा कर रहा है, इधर ख़राब होने की वजह से लगभग 700-600 का काम कर रहा है। तो ये बताइए, जो 600 काम कर रहा है उसके बच्चे की शिक्षा भी देखना है, स्वास्थ्य भी देखना है, और रोज़गार तो हमारा गड़बड़ हो गया है, पेट देखना है।
पेट भी देखना है,
तो बताइए, जब ऐसी समस्याएं हमारे सामने उत्पन्न, 15 दिन हड़ताल रहेगा, तो क्या सरकार तो कुछ कर नहीं रही है? तो क्या जो हमारे सेठ हैं, loom तो उनका बंद है ना, प्रॉब्लम तो उनकी है light की। तो जो हम majdoor गरीब हैं, बुनकर majdoor हैं, जो हमारे हम कारीगर का काम करते हैं, तो हमारा पैसा कौन भरपाई करेगा?
मजदूरी का,
बस यही सवाल मैं पूछना चाह रहा था, जैसे जो धरने का ऐलान होता है।
तो धरने का ऐलान की अभी इसमें इस बात की कोई स्पष्टता नहीं हो पाई है कि क्या सर जो सेठ लोग हैं कंट्रीब्यूशन कुछ करेंगे।
नहीं, आप मेरा सवाल नहीं समझे। मैं ये कहना चाह रहा था जो सेठ है उनके जो 100-150 loom है जो भी है, लेकिन जो 3-4 loom के मालिक होते हैं वो भूखे मर रहे हैं, वो तो बात ठीक है, लेकिन जब धरने का ऐलान होता है तो क्या आपको यूनिटी मिलती है?
वो भूखों मर रहे हैं,
क्या वो छोटे तबके का साथ मिलता है?
भरपूर मिलता है, वही इसलिए तो मैं कह रहा हूँ उनका पूरा कंट्रीब्यूशन रहता है उसमें, लेकिन सेठ का क्या आर्थिक रूप से कोई सहयोग मिलेगा? हम तो जो छोटे लोग हैं वो तैयार हैं, बंद कर देंगे अपना loom.
तो ऐसी कोई शिकायत नहीं आती कि आपने ऐलान कर दिया और किसी ने loom चला रखा है?
नहीं, कभी कभी ऐसा होता है जो ढेर परेशान है क्या करें, कभी कभी, लेकिन लोगों को फिर जाकर बंद करवा देते हैं। ठीक है, हमने बंद करवा दिया, लेकिन उसकी भरपाई कौन करेगा, उसका हर्जाना कौन देगा?
तो मेजर आप ये चाहते हैं कि सेठ लोग जो है अपने एम्प्लॉयज़ को थोड़ा कंट्रीब्यूट करें।
अपने एम्प्लॉय को कुछ कंट्रीब्यूट करें, कुछ सपोर्ट करें।
थोड़ा सपोर्ट करें।
भाई हेल्थ की प्रॉब्लम यहाँ पर बहुत है। अगर देखा जाए तो मैं मानता हूँ यहाँ पर ज़्यादा लोगों को शुगर के मरीज जरूर बहुत मिल जाएंगे, यहाँ की औरतें एनीमिक मिल जाएंगी क्योंकि उन्हें अच्छा न्यूट्रिशन मिल नहीं पाता। और सरकार का भी यही काम अच्छा न्यूट्रिशन देना, लेकिन कोई न्यूट्रिशन कोई जाँच ही नहीं हो रही है। कितनी औरतें एनीमिक की कोई जाँच ही नहीं हो रही है। तो हमारे सामने सिर्फ यही एक समस्या नहीं है, बहुत सारी समस्या हेल्थ की प्रॉब्लम है।
ये धरने की जो बात है, ये कुछ दिन पहले भी धरना हुआ था, मुझे याद है, शायद कुछ महीने पहले।
एक हफ्ते का।
तो ये धरने से कुछ फ़ायदा होता दिखता है?
देखो, सिर्फ आश्वासन मिल गया था और कुछ हुआ कुछ नहीं।
आश्वासन मिला था बस, हुआ कुछ नहीं।
हमने मान लो अपना धरना दिया, कामयाबी तक नहीं पहुँची, लेकिन हमने अपना काम नहीं।
तो आप लोग ने फिर loom क्यों चालू कर दिया? अगर आपको सिर्फ आश्वासन पे आप लोग ने loom चालू कर दिया।
देखिए भाई, मजबूरी हमारी भी, अगर loom नहीं चालू तो क्या भूखे मरते हैं?
आश्वासन मिला
कोई कारोबार tanda में इसके अलावा और है नहीं। मेजर पर जो मेजर हमारे यहाँ का कारोबार है, व्यवसाय हमारा यही है, हमारा प्रोफेशन जो है यही loom है।
आपका क्या नाम है भाई?
जी मोहम्मद समीम, उनसे पूछिए।
आप भी इसी काम में? हाँ। अच्छा, आप कुछ कहना चाहेंगे?
जी, मैं शहबाज अहमद ansari हूँ। यहाँ की सबसे बड़ी समस्या bijli विभाग से मैं कहना चाहूँगा कि वो जो फर्जी बकाया बुनकरों पे आ रहा है उसे सबसे पहले उसको सुलझाया जाए, क्योंकि यहाँ पे बहुत से लोग, बहुत सी वारदात ऐसी हो चुकी है जिनके पास फूटी कौड़ी नहीं रहती, उनके वहाँ 3-3 लाख रुपए का बकाया आ जाता है। तो बेचारे जब वो देखते हैं कि 3 लाख रुपए का बकाया, तो उनको हार्ट फेल भी हो गया है। तो मैं सबसे पहले bijli विभाग से कहना चाहूँगा कि वो सबसे पहले यही काम करें कि जो बकाया है, bijli बकाया, उसे दुरुस्त करें और बाकी जो सरकार का जियो आएगा उसके हिसाब से काम किया जाएगा। फिर भी हम लोग यही मांग कर रहे हैं कि फ्लैट रेट ही चले।
ये बुनकर समाज का जो संगठन बना हुआ है, जिसके अध्यक्ष भी होंगे, तो ये क्या किसी पॉलिटिकल पार्टी से भी रिलेटेड है?
जी जी। नहीं, इसमें पॉलिटिकल पार्टी से तो आदमी की मंशा है, अपने आदमी जहाँ जुड़ना चाहे जुड़ सकता है, लेकिन जो यहाँ पे है इसमें कोई पार्टी से नहीं, कोई सपा से है, कोई बसपा से, कोई कांग्रेस से भी है।
मतलब मिले जुले लोग हैं उसमें शामिल।
हाँ, मिले जुले लोग हैं, ये कोई विशेष पार्टी से नहीं है।
तो मतलब इतनी सारी बात के बाद मुझे जो समझ में आया, फ्लैट रेट एक समस्या है, दूसरी आप लोग चाहते हैं कि जो बड़े बड़े सेठ हैं वो थोड़ा एम्प्लॉयज़ को कंट्रीब्यूट करें, तीसरी चीज़ जो भाई कह के गए कि सरकार भी थोड़ा सपोर्ट करे कि अच्छा न्यूट्रिशन मिले, मतलब हेल्थ पे ध्यान दें।
जी।
इसके अलावा कोई और प्रॉब्लम जो आप लोग बताना चाहें?
उसके अलावा जिस तरह से किसानों को उनके औजारों पे टैक्स फ्री किया जाता है, उसी तरह हम लोगों के जो loom हैं उसके सामानों पे भी टैक्स फ्री किया जाए। क्योंकि आज हम किसी सामान को लाते हैं loom के 200 रुपये का, 2 महीने बाद जाते हैं तो पता लगा 250 में हो गया, टैक्स बढ़ के आ गया। तो ये भी समस्या है, हमारी आमदनी बढ़ नहीं रही है इतनी जल्दी जितनी जल्दी उन पर टैक्स बढ़ाया जा रहा है। तो हम ये चाहते हैं।
किसान को तो फ्री bijli दी जाती है ना, कि किसान को फ्री bijli दी जाती है, तो वही है, उनको भी वही ख्याल किया जाए, इनको भी किया जाए, ये भी
हाँ।
ये सरकार से आप अपील कर रहे हैं।
ख्याल किया। हाँ हाँ, सरकार से अपील हम कर रहे हैं भी, उनको भी ख्याल किया जाए, इनके भी।
इनके भी जीवनी चले कैसे, बाल बच्चे भी हैं इनके, हर चीज़ है, कैसे होगा।
नाम बताएं अपना।
हमारा नाम मंजूर अहमद है।
आप काफ़ी बुजुर्ग लग रहे हैं, क्या उम्र होगी चाचा आपकी?
अरे लगभग 70 साल के हम हैं।
कितने साल से इस व्यवसाय से जुड़े हैं?
अरे हम लोग को पैदाइशी हम लोगों का धंधा ये भैया।
हाँ, तो आपके पास तजुर्बा ज़्यादा है, आप कायदे से बता पाएंगे क्या क्या दिक्कतें हैं।
हमारे सामने तो ये इतनी दिक्कत आज तक नहीं आई थी जितनी इस पीरियड में हम लोगों को दिक्कतें हैं।
पीडी का क्या प्रोसेस है? पीडी का क्या प्रोसेस है?
कोई मतलब है कि जो है कनेक्शन कटवा देंगे।
अच्छा, मतलब फिर loom नहीं चलेगा।
भाई क्या करें भाई, एक तो loom जो चलाए के बावजूद भी हमारा कोई नुकसान मतलब फ़ायदा नहीं है, बजाय फ़ायदे के हम नुकसान में पड़ जाएंगे। bijli हम इतनी कहाँ जमा कर पाएंगे? तो नतीजे हम कोई और धंधा मतलब करने के विचार करेंगे।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ bunkar, tanda के bunkar, जो एक समय हंसते खेलते थे लेकिन आज ये मजबूरियों के कारण रोने पे मजबूर हैं। इनके पास खाने की कमी हो चुकी है, इनके पास पैसों की कमी हो चुकी है, lockdown भी उसका कारण हो सकता है, फ्लैट रेट bijli भी उसका कारण है। तो ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो इसके कारण हैं। मैं अदीब सिद्दीकी, आप देख रहे थे AJIS News. धन्यवाद।